हेलो Dear Students, तो आज हम सीखेंगे एस्टर तथा लवण में क्या अंतर होता है। जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में क्या सीखा था, एस्टरीकरण, एस्टेरिफिकेशन और उदासीनीकरण, न्यूट्रलाइजेशन अभिक्रियाएँ क्या होती हैं और उनके बीच में क्या अंतर होता है, ये हमने लास्ट वीडियो में सीखा था। और आज हमें एस्टर और लवण में क्या अंतर होता है ये समझेंगे। इतनी बात तो हम समझ चुके हैं लास्ट वीडियो से कि एस्टरीकरण अभिक्रिया में एस्टर का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? एस्टर का निर्माण होता है। और उदासीनीकरण अभिक्रिया में लवण का, सोल्ट का निर्माण होता है। एस्टरीकरण अभिक्रियाएं क्या होती हैं? आप क्या करेंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल लेंगे, उनकी आपस में रिएक्शन कराएँगे, एस्टर बनेगा और उस अभिक्रिया को आप कह दोगे एस्टरीकरण, एस्टेरिफिकेशन। उदासीनीकरण अभिक्रिया में क्या करोगे, एसिड लोगे, अम्ल, और बेस लोगे, क्षार, आपस में रिएक्शन कराओगे, अभिक्रिया कराओगे, सोल्ट बनेगा, लवण बनेगा और उस अभिक्रिया को आप कह दोगे ये है उदासीनीकरण अभिक्रिया। क्लियर? तो आज हम एस्टर जो कि एस्टरीकरण अभिक्रिया में प्रोडक्ट बनता है और लवण जो कि उदासीनीकरण अभिक्रिया में प्रोडक्ट बनता है, इनके बीच में क्या अंतर होता है। तो कल तो हमने क्या सीखा था कि एस्टरीकरण और उदासीनीकरण अभिक्रिया में क्या अंतर है। आज उनके प्रोडक्ट में सीखेंगे कि इनके प्रोडक्ट में क्या अंतर होता है। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए, फर्स्ट पॉइंट है, एस्टर जल में आयनित नहीं होते। मतलब एस्टर जो होते हैं वो जल में आयनाइज नहीं होते। आयनाइज मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव पार्ट में डिवाइड नहीं होते, धनायन और ऋणायन नहीं बनते जब हम एस्टर को जल में घोलते हैं, जल में डालते हैं। अब जबकि लवण की बात करें, ये जल में आयनित हो जाते हैं। मतलब लवण जो होते हैं जब हम इन्हें वाटर के अंदर, जल के अंदर विलय करते हैं, घोलते हैं, डालते हैं, तो ये आयनित हो जाते हैं, आयनाइज्ड हो जाते हैं, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं। क्लियर? अब देखिए सेकंड पॉइंट क्या है, ये सहसंयोजी यौगिक है, मतलब जो एस्टर हैं वो कोवेलेंट कंपाउंड होते हैं। अब जो सहसंयोजी यौगिक होते हैं वो जल में आयनित नहीं होते, तो इसलिए एस्टर जल में आयनित नहीं होते क्योंकि ये सहसंयोजी यौगिक हैं, कोवेलेंट कंपाउंड हैं। लवण की बात करें तो लवण जो होते हैं सामान्यतः आयनिक यौगिक होते हैं, आयनिक कंपाउंड होते हैं, इसलिए ये जल में आयनित हो जाते हैं, आयनाइज्ड हो जाते हैं।
थर्ड पॉइंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से समझें। एस्टर जल अपघटित होकर अम्ल व एल्कोहल देते हैं। मतलब जब हम एस्टर का हाइड्रोलिसिस करते हैं, जल अपघटन करते हैं, तो हमें क्या प्राप्त होता है? अम्ल। अम्ल बोले तो कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल प्राप्त हो जाता है। मतलब जब हम एस्टर का जल अपघटन करेंगे तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा? अम्ल, कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल प्राप्त हो जाएगा। देखिए लवण की बात करें तो केवल दुर्बल अम्लों अथवा दुर्बल क्षारों के लवण ही जल अपघटित हो सकते हैं। मतलब कि जो लवण दुर्बल अम्लों मतलब वीक एसिड्स या दुर्बल क्षारों वीक बेस से बने हैं वही लवण जल अपघटित हो सकते हैं। बाकी जो स्ट्रॉन्ग एसिड्स और स्ट्रॉन्ग बेस से लवण बने हैं, सोल्ट बने हैं, वो जल अपघटित नहीं होते। ये देखिए ये दो, ये पॉइंट जो है एस्टर और लवण दोनों के लिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एस्टर के लिए देखिए ये बात याद रखो, एस्टर जो होता है वो कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल से मिलकर बनता है। कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल से मिलकर बनता है और जब हम उसका जल अपघटन करते हैं तो हमें कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल प्राप्त हो जाता है, जिससे मिलकर बना होता है वही क्या हो जाता है, हमें प्राप्त हो जाते हैं जब हम उनका जल अपघटन करते हैं, हाइड्रोलिसिस करते हैं। और लवण के लिए मैंने बताया कि यहाँ पर केवल वीक एसिड्स और वीक बेस से जो लवण बने हैं उन्हीं का ही जल अपघटन होता है। देखिए साधारणतः एस्टर द्रव होते हैं तथा इनकी गंध फलों जैसी होती है। मतलब जो एस्टर होते हैं वो लिक्विड होते हैं और इनकी जो गंध होती है वो फलों जैसी होती है। अब अगर हम लवण की बात करें तो साधारणतः ये गंधहीन ठोस होते हैं। कैसे होते हैं? गंधहीन ठोस होते हैं। देखिए लास्ट पॉइंट है, साधारणतः ये जल में अविलय होते हैं और कार्बनिक विलायकों में विलय होते हैं। मतलब कि जो एस्टर हैं वो जल में, वाटर में तो अविलय इनसॉल्युबल हैं और जबकि कार्बनिक विलायकों में, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में सोलेबल होते हैं, विलय होते हैं। अब लवण की बात करते हैं, ये प्रायः जल में विलय तथा कार्बनिक विलायकों में अविलय, मतलब बिल्कुल एस्टर का उल्टा कर दीजिए भाई, एस्टर जल में अविलय था और जबकि लवण जल में विलय हैं। एस्टर कार्बनिक विलायकों में विलय है और जबकि लवण कार्बनिक विलायकों में अविलय हैं। तो आज हमने सीखा कि एस्टर और लवण में क्या अंतर होता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसकी पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं। जाके आप सर्च करेंगे S T R classes, वहाँ पर आपको इसकी और इससे लास्ट videos की भी पीडीएफ मिल जाएंगी।